आप सभी साथियों का स्वागत है Dhindhwal publication GK by Hosiyar Singh sir की जो निःशुल्क टेस्ट सीरीज चल रही है, राजस्थान जीके की अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी है और इस वीडियो में हम राजस्थान की चित्रकला शैली से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करेंगे। ये वीडियो अगर आप शुरू से अंत तक देखेंगे तो आपके परीक्षा में एक भी गलत प्रश्न है जो गलत नहीं होगा। तो इससे पहले के जितने भी वीडियोज बने हैं वो सभी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। पीडीएफ के लिए भी आप Telegram Group को ज्वाइन कर लें। आइए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या एक से। पहला क्वेश्चन है कि बनी ठनी जो चित्र है इसके चित्रकार कौन थे? तो बनी ठनी जो चित्र शैली है इसका जो पेंटिंग है इसके जो चित्रकार थे वो थे निहाल चंद। ये किशनगढ़ चित्रशैली की विशेषता है और वहाँ पर ये प्रमुख चित्र है ये बनी ठनी। और ये नागरीदास उस समय जो शासक थे, इनका जो वास्तविक नाम था वो था सावंत सिंह। और इसको जो प्रकाश में लाने का श्रेय है वो फेला फैयाज अली और डॉक्टर ये एरिक एरिक्सन को इनका श्रेय जाता है। ये बनी ठनी को जो प्रकाश में लाने का श्रेय है ये फैयाज अली और डॉक्टर एरिक एरिक्सन को जाता है। इसके अलावा बनी ठनी को भारत की मोनालिसा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस्ताद कहलाने वाले चित्रकार ने भित्ति चित्र किस नगर में बनवाए थे? तो उस्ताद जो है वो बीकानेर के जो चित्रकार थे वो उस्ताद कहलाते थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बीकानेर। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चित्रशाला के गढ़ प्रसाद में स्थित है। तो जो चित्रशाला है वो आपके बूंदी जिले में स्थित है। बूंदी के जो महल है इनमें आपके चित्रशाला बनी हुई है। जयपुर में आपके सूरत खाना है, जहाँ पे जो चित्रकार चित्र चित्र बनाते थे उसका नाम है सूरत खाना। और मेवाड़ में तस्वीरारो कारखानो और चितरारी ओवरी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम इसमें, चावंड शैली की चित्रकला किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई? तो महाराणा प्रताप के समय जो चावंड शैली की जो चित्रकला है वो प्रारंभ हुई थी। और चावंड शैली का जो स्वर्ण काल है वो मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह प्रथम के समय को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है पच्चीस पाँच नंबर क्वेश्चन, चित्रकला के विकास हेतु कार्य जो आयाम और कलावृत्त संस्थान है वो किस जिले में है? तो ये आपके जयपुर जिले में आयाम और कलावृत्त संस्थान संचालित है। छठा क्वेश्चन है कि बूंदी के चित्रकला शैली के किस महाराजा के काल में चरम थी? तो बूंदी के जो महाराजा थे उमेद सिंह, महाराजा उमेद सिंह के समय का जो चित्रशैली है वो इसका जो उत्कृष्ट काल के रूप में जाना जाता है। प्रश्न संख्या सात है, चित्रशैली और उसके प्रमुख चित्रकालों में कौन सा युग्म असुमेलित है? तो बूंदी में देखो रामलाल और सुरजन सिंह थे, और मेवाड़ में ये चंपालाल और हीरालाल नहीं थे, ये गलत है इसमें। बाकी किशनगढ़ में अमरचंद और निहाल चंद थे, और मारवाड़ में आपके भाटी देवदास और भाटी शिवदास थे। तो ये जो आपके चंपालाल और हीरालाल है ये आपके नाथद्वारा चित्रशैली से संबंधित है। नाथद्वारा वैसे मेवाड़ का ही उपशैली है ये, लेकिन विशेष तौर पर ये मेवाड़ से जुड़ी हुई नहीं है, तो नाथद्वारा से ये संबंधित है। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, कौन सा महल मारवाड़ चित्रशैली व नवी नवजीवन के चित्रों की अभिव्यक्ति व युद्ध दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है? तो चोखेला महल जो कि जोधपुर जिले में स्थित है, और ये चोखेला महल मारवाड़ चित्रशैली और नवजीवन जो जनजीवन है वहाँ के चित्रों की अभिव्यक्ति और युद्धों का दृश्य के लिए प्रसिद्ध है। बाकी देखो ये मोती महल जोधपुर में भी है और तलहटी महल ये भी जोधपुर में है और तख्त विलास ये भी जोधपुर में है। अगला क्वेश्चन है आपके इसमें, राजस्थान चित्रशैली की जो चित्रकला है वो कब विकसित हुई है? तो ये सोलहवीं सदी में विकसित हुई थी। महाराजा राय सिंह के समय जो चित्रित भागवत पुराण है इस किस चित्रशैली के जो संबंधित है? तो ये आपके बीकानेर चित्रशैली से संबंधित है। भागवत पुराण जो महाराजा राय सिंह के समय का है ये बीकानेर चित्रशैली से संबंधित है। प्रसिद्ध चित्रकार धीमा मीरबख्श काशी और राम लखन राजस्थान की किस चित्रशैली से संबंधित रहे हैं? तो ये उनियारा चित्रशैली से संबंधित है। और ये उनियारा किस कहाँ पे आता है? ये टोंक में आता है। और वैसे ढूंढाड़ शैली का जो ढूंढाड़ स्कूल है उसका ये उपशैली है। अगला क्वेश्चन देखते हैं बारह नंबर। बारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, मारवाड़ शैली में निर्मित रागमाला चित्रावली सोलह सौ तेईस में इसका चित्रांकन किया था, वो किसने किया था? तो मारवाड़ शैली में जो रागमाला का चित्र चित्रांकन हुआ है इसके चित्रकार थे वीर जी। वीर जी नामक जो कलाकार है ये पाली के प्रसिद्ध वीर पुरुष विठलदास चांपावत के लिए इन्होंने सोलह सौ तेईस में रागमाला चित्रावली सेट चित्रित किया था और काफ़ी प्रसिद्ध भी हुए थे। अगला क्वेश्चन है, लंबा चेहरा, लंबा कद, लंबी अंगुलियां, नुकीली नाक और पतली कमर, सुराहीदार गर्दन किस चित्रशैली की विशेषता है? तो ये सभी विशेषताएं आपको बनी ठनी के चित्र में देखने को मिलती है और ये बनी ठनी यानी कि किशनगढ़ चित्रशैली की विशेषता है। एक प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट करना है कि किशनगढ़ चित्रशैली की जो चित्र है एक बनी ठनी, और बनी ठनी जो नाक में एक आभूषण पहने हुए उस आभूषण को क्या कहते हैं? ठीक है, वो नथ के जैसा आभूषण होता है, उस आभूषण को क्या कहा जाता है? इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। चौदह नंबर क्वेश्चन है, नाथद्वारा चित्रशैली किन दो शैलियों का समन्वित रूप है? तो नाथद्वारा जो चित्रशैली एक तो आपके उदयपुर मेवाड़ शैली से संबंधित है, इसके अलावा ब्रज जो कृष्ण की जीवन लीलाओं से संबंधित है, इसलिए ये ब्रज शैली से भी प्रभावित हैं। अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, कैनवास पर प्रकृति के चित्र बनाने के लिए प्रसिद्ध चित्रकार जिनका जन्म धौलपुर में हुआ था और सर्वोत्तम चित्र फॉल ऑफ बर्लिन, ये चित्रकार कौन है? तो श्रीमती प्रतिभा पांडे जो कि धौलपुर निवासी है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक जो विभाजन है वो किसने किया था? तो सबसे पहले वैज्ञानिक वर्गीकरण जो किया गया था राजस्थानी चित्रकला का वो क्या था? आनंद कुमार स्वामी ने। आनंद कुमार स्वामी जिनकी किताब का नाम है राजपूत पेंटिंग, इसमें क्या था 1916 में। तीनों ही बातें इंपॉर्टेंट है, आनंद कुमार स्वामी, किताब का नाम और कब किया, ये तीनों ही तीन प्रश्न आपकी परीक्षा में महत्वपूर्ण हो जाते हैं। मंडावा क्यों प्रसिद्ध है? तो मंडावा भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। मंडावा भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। शेखावटी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो शेखावटी जो हवेलियां हैं उनके ऊपर भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। कई सारी हवेलियां आपको जो शेखावटी में सबसे ज़्यादा हवेलियां शेखावटी में ही देखने को मिलती हैं। उन्नीसवीं सदी से लेकर बीसवीं सदी के आरंभ तक है जो शेखावटी में जो सेठों ने विशाल हवेलियों का निर्माण करवाया। इस क्षेत्र में आपको फतेहपुर, लक्ष्मणगढ़, रामगढ़, मुकुंदगढ़, नवलगढ़, मंडावा, बिसाऊ हवेलियों के लिए भित्ति चित्रण हुआ है। तो इसलिए शेखावटी को ओपन एयर आर्ट गैलरी भी कहा जाता है। शेखावटी को ओपन एयर आर्ट गैलरी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, महाराव उमेद सिंह के शासनकाल में निर्मित बूंदी चित्रशैली का सबसे उत्कृष्ट रूप कौन सा है? तो वो है भाई चित्रशाला। चित्रशाला ये कहाँ पे है? चित्रशाला है बूंदी के महल में। ये है तस्वीरारो कारखानो, ये जगत सिंह के द्वारा निर्मित है मेवाड़ में। और अजारा की जो ओवरी है वो आपके देवगढ़ चित्रशैली से संबंधित है। अजारा की ओवरी देवगढ़ चित्रशैली से संबंधित है। इसके अलावा सूरतगढ़ की बात करें, सॉरी सूरत खाना, सूरत खाना है ये आपके जयपुर में। सूरतगढ़ तो श्री गंगानगर में है, आ, एशिया का सबसे बड़ा जो थर्मल पावर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस नंबर, बीस नंबर, एक तरफ चित्रकार है और दूसरी तरफ है जो, एक तरफ चित्र शैली है और दूसरी तरफ उनकी रचना है, चित्र शैली वो आपको बतानी है। तो नाथद्वारा चित्रशैली पिछवइयों से संबंधित है, नाथद्वारा पिछवैया। और किशनगढ़ जो है आपके बनी ठनी, किशनगढ़ बनी ठनी, जोधपुर ढोलामारू और बूंदी जो है आपके रागिनी भैरव से संबंधित है। तो तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, तीसरा ऑप्शन इसमें सही होगा। श्रीलाल जोशी, नंदकिशोर जोशी और प्रकाश जोशी, शांतिलाल जोशी राजस्थान की किस चित्रशैली से प्रसिद्ध कलाकार हैं? आपने इनमें से केवल एक नाम ही सुना है अभी तक, वो और वो नाम सुना आपने श्रीलाल जोशी। लेकिन ये अगर आप इस प्रकार की वीडियोज़ आप देखते हैं तो आपको इसमें कई प्रकार की एक्स्ट्रा जानकारी मिलेगी। और इसी प्रकार के और वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप आ, अच्छा सा जो आपकी प्रतिक्रिया जरूर कमेंट बॉक्स में लिखा करें कि इस प्रकार के वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं, क्योंकि ये जब आप प्रतिक्रियाएं लिखते हैं तो वो उस वही उसी मोटिवेशन के माध्यम से मैं आपको अगले वीडियो के लिए वही जो आप कमेंट करते हैं वही मुझे जो तैयार करते हैं अगला वीडियो बनाने के लिए। तो श्रीलाल जोशी के बारे में हम सभी जानते हैं, ये फड़ चित्रकार हैं और ये शाहपुरा के हैं। लेकिन ये बाकी की जो नंद किशोर जोशी हैं, ये प्रकाश जोशी, शांतिलाल जोशी और एक महिला चित्रकार है पार्वती जोशी, जो भारत की संभवतः जो पहली महिला चित्रकार है, फड़ चित्री है। तो इसका आंसर हो जाएगा इसमें फड़ चित्रकारी, जो कहाँ की प्रसिद्ध है? नाथ द्वारा, सॉरी <clears throat> भीलवाड़ा का जो शाहपुरा है वहाँ की प्रसिद्ध है। नाथ द्वारा की जो प्रसिद्ध है वो पिछवैया पेंटिंग प्रसिद्ध है, जो भगवान कृष्ण की जीवन लीला से संबंधित है। बात करें फ्रेंच को चित्रकारी तो इसको आला गीला पद्धति के नाम से जाना जाता है, इसको आरआईएस के नाम से भी जाना जाता है। बाईस नंबर क्वेश्चन है। अच्छा ये ये क्या होता है फ्रेंच को चित्रकारी? जब हम अपने मकानों में ये प्लास्टर करवाते हैं, उसके ऊपर फूल बनवाते हैं, चित्रकारी करवाते हैं, तो वो गीले सीमेंट के माध्यम से उसको उसके ऊपर हम चित्रकारी कर लेते हैं और फिर ये सूख जाती है, तो उसको आराइसा या फिर आला गीला पद्धति के नाम से जाना जाता है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक प्राचीन उपलब्ध चित्रित ग्रंथ कौन सा है? तो ये है आ, एक तो ऑप्शन के अनुसार देखो इसमें कि ओध निरुक्ति वृत्त और दस वैकालिक सूत्र चूर्णी, ये सूत्र प्रतिक्रमण वही है इसमें श्रावण प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, ये दोनों एक हज़ार दस ईस्वी के हैं। और ये चित्र जैसलमेर के संग्रहालय में रखे गए। इन दोनों ग्रंथों को भारतीय कला का द्वीप स्तंभ कहा जाता है। चित्रकार, चित्र किस कलाकार को भारतीय चित्रकला का जो पितामह कहा जाता है? तो रवि वर्मा को, जो राजा रवि वर्मा है और ये केरल के निवासी थे, इनको भारतीय चित्रकला का पितामह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ आपको चित्रशैली और दूसरी तरफ इनके चित्रकार के नाम दे रखे हैं, इनको मिलान करना है। तो इसमें देखो कोटा के तो है, इसमें आपके डालू और लच्छीराम, अलवर के राम प्रसाद और जगमोहन, जयपुर के आपके लालचंद और लक्ष्मण दास, और किशनगढ़ के आपको मिलेंगे दन्ना और छोटू। इस प्रकार से इनका आपस में मिलान कर लेना है। मारवाड़ शैली में मुगल प्रभाव किस शासक के समय प्रारंभ होता है? तो सूर सिंह के समय मारवाड़ शैली में जो मुगल प्रभाव सबसे इनका ज़्यादा देखने को मिलता है, मुगलों का प्रभाव मारवाड़ शैली में सूर सिंह के समय। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, राजस्थान की वह चित्रकला जो बाहरी शैलियों से सबसे कम प्रभावित रही है, तो उस शैली का नाम है आपकी जैसलमेर शैली। जैसलमेर शैली एक ऐसी शैली है जिस जो बाहरी शैलियों से सबसे कम प्रभावित रही है। बाकी जो मुगलों का, अंग्रेजों का इनका प्रभाव इन सब पे पड़ा है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, एक तरफ चित्र शैली और दूसरी तरफ इनके चित्रकार, इनको मिलान करना है। तो बीकानेर जो शैली है इसके चित्रकार है एक तो साहिबदीन और एक है कायम उस्ता, बीकानेर के कायम उस्ता और साहिबदीन। बात करें जोधपुर की तो अमरदास और शंकरदास। देवगढ़ के आपके बैजनाथ और चोखा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोनों नाम देवगढ़ शैली के, बैजनाथ और चोखा। अभी हमने ऊपर अजारा की ओवरी की बात की थी, वो उसी इसी देवगढ़ शैली से संबंधित है। और यहाँ पर एक मोती महल है, उसकी चित्रकारी भी काफ़ी प्रसिद्ध है। नाथद्वारा शैली के आपकी घासीराम और हीरालाल याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन है आपके अट्ठाईस नंबर, जर्मनी मूल के जो प्रसिद्ध चित्रकार हैं ए एच मुलर को बीकानेर के किस शासक ने अपना राजकीय चित्रकार नियुक्त किया था? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जर्मनी का एक मूल चित्रकार था ए एच मुलर। इसको बीकानेर के जो शासक हुए महाराजा गंगा सिंह, उस समय तत्कालीन शासक थे ये, इन्होंने अपना जो राजकीय चित्रकार नियुक्त किया था बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह। तो जर्मनी के जो मूल, जर्मनी मूल का एक चित्रकार है जिसका नाम पूरा है आर आर्कीबोल्ड हेरमन लैन मुलर। इसका जन्म जो है कोयम्बटूर 11 मार्च 1878 में हुआ था। बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह ने इनको 1923 में ग्यारह सौ रुपये के प्रति माह के राजकीय वेतन से राजकीय चित्रकार इनको नियुक्त किया था। इनके बनाए गए चित्र आज भी जो बीकानेर का जो राजकीय संग्रहालय वहाँ पे और मेहरानगढ़ संग्रहालय में मौजूद है। आ, सूची एक को वापस सूची दो से मिलान करना है, चित्रशैली और उनका स्वर्ण काल से आपको इनको मिलान कर लेना है। आ, तो मिलान कर लेते हैं इसमें। एक तो आपको चित्रकला में किशनगढ़ को विशेष तौर पे पढ़ना है क्योंकि यहाँ पे बनी ठनी फेमस है, और नागरीदास और सावंत सिंह को आपको याद कर लेना है। इसके अलावा जो निहाल चंद है उसको विशेष तौर पर याद कर लेना है। बात करें जैसलमेर की तो ये मूलराज द्वितीय है और बूंदी के है महाराव उमेद सिंह और कोटा शैली के है उमेद सिंह प्रथम। तो इस प्रकार से इनको आपस में मिलान कर लेना है। ये उमेद सिंह दोनों जगह पे है तो इनका जो स्वर्णकाल आपको विशेष तौर पे याद कर लेना है। मेवाड़ शैली के किस शासक के काल में पहली बार मुगल शैली का जो प्रभाव यहाँ पे देखने को मिलता है? तो मेवाड़ की जो महाराणा है उस समय जगत सिंह प्रथम, इनके समय जो मुगल जो प्रभाव है वो यहाँ पे देखने को मिलता है। आपने ऊपर सुना होगा अजारा ये चित्रा की और तस्वीर और कारखानों, तो वो इन्हीं से संबंधित हैं। कौन सी शैली मेवाड़ स्कूल की उपशैली रही है? तो देवगढ़ और शाहपुरा, सावर, ये तीनों ही है जो मेवाड़ शैली के ये उपशैली हैं, लेकिन ये बिना जो उपशैली वो अपने यहाँ से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, अच्छा बिना बिनाई कहाँ से संबंधित है? तो बिनाई आपने जो किशनगढ़ अजमेर है वो भी आपके राठौड़ों की एक शाखा है, तो ये मारवाड़ से संबंधित है। तो बिनाई ये भी आपके मारवाड़ से संबंधित है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन इस प्रकार है कि मेवाड़ शैली के महाराणा, मेवाड़ शैली में महाराणा उदय सिंह के काल में बना चित्र भागवत पुराण का जो परिजात अवतरण है वो किस चित्रकार की कृति है? तो ये है नाना राम। नाना राम ने ये बनाया था। और आपको इसमें मनोहर विशेष तौर पर याद कर लेना है मेवाड़ में। किस चित्र शासनकाल का चित्र, किस शासक का जो शासनकाल है वो राजस्थान में कलाओं का स्वर्णिम काल माना, युग माना जाता है। तो राजस्थान में स्थापत्य कला का जो जनक माना जाता है वो महाराणा कुंभा को माना जाता है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा जो कलाओं को संरक्षण प्रदान किया था वो कुंभा ने किया था, चाहे वो स्थापत्य कला की बात कर लें, लेखन कला की बात कर लें। अच्छा, महाराणा कुंभा को कलम, कटार और कला का त्रिवेणी संगम कहा जाता है। महाराणा कुंभा को कलम, कटार और कला का त्रिवेणी संगम कहा जाता है। अब कितने महत्वपूर्ण शासक थे इनको आप समझ सकते हैं। और राजस्थान की कलाओं का जो स्वर्णिम युग है वो महाराणा कुंभा का शासनकाल माना जाता है। इसके कारण राजस्थान में जो चित्रकला का जनक महाराणा कुंभा को ही कहा जाता है। राजस्थान में एकल जो चित्र प्रदर्शनी की परंपरा है वो कहाँ से शुरू हुई थी, किसने शुरू किया था? तो राम गोपाल जो विजयवर्गीय हैं इन्होंने इसका जो शुरुआत की थी। इनका जन्म 1905 में बालेर सवाई माधोपुर में हुआ था और 1924 में उन्होंने महाराजा स्कूल ऑफ आर्ट्स जयपुर से चित्रकला में डिप्लोमा किया था और 1970 में इन्हें जो राजस्थान ललित कला अकादमी का जो कलाविद सम्मान है इससे सम्मानित किया था और उन्नीस सौ चौरासी में उनको जो पद्मश्री पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस क्षेत्र में हवेलियों में फ्रेस्को पेंटिंग के लिए प्रसिद्ध है? तो ये शेखावटी की जो हवेली है वो फ्रेस्को पेंटिंग के लिए जानी जाती है। सुमेलित, अच्छा चित्र शैली चित्रकार और जिला उनमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो गोवर्धन लाल बाबा ये उदयपुर से संबंधित नहीं है, ये कांकरोली से आते हैं राजसमंद से। तो गोवर्धन लाल बाबा ये गलत है, ठीक है, इनको बिलों का चित्र कहा जाता है। गोपाल विजयवर्गीय सवाई माधोपुर से हैं, बोर सिंह शेखावत ये बीकानेर के हैं, वीर बाला भावसार ये बांसवाड़ा के हैं।
अगला क्वेश्चन है, बांसवाड़ा की रहने वाले किस कलाकार ने रेत और फेविकोल के माध्यम से चित्र बनाने की एक नई कला को ईजाद किया है? तो ये बहुत ही नया क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। बांसवाड़ा की रहने वाली है वो कलाकार डॉक्टर वीर बाला भावसार। डॉक्टर वीर बाला जो भावसार, इसको बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, इनको आपको याद कर लेना है। इसके अलावा जो प्रधानमंत्री बाल वैज्ञानिक जो बाल पुरस्कार मिला था वो अजमेर की गौरी माहेश्वरी को मिला था, अजमेर की गौरी माहेश्वरी को मिला था। और ए के आनंद, इन दोनों को मिला था गणित में, आनंद को गणित में मिला है शिक्षण के क्षेत्र में। और ये गौरी माहेश्वरी है, इनको ये जो पुरस्कार दिया गया था प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार, तो ये किसके लिए दिया गया था, इसका आप जो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मिल लिखना। भित्ति चित्रशैली की वह विधि जिसमें प्लस्तर की हुई भित्ति के ऊपर पूर्ण रूप से सूखने के बाद उस पर चित्रकारी की जाती है, तो ये वही चित्रकारी है जिसको हम ऊपर चर्चा कर चुके हैं, फ्रेंच को, फ्रेंच को सेको। अगला क्वेश्चन है कि अलवर शैली का जो प्रारंभिक चित्रकार वो कौन थे? तो वो थे शिव कुमार और डालूराम। ये दोनों ही अलवर शैली के जो प्रारंभ में जयपुर से पृथक होकर इनकी राव राजा प्रताप सिंह ने अठारह में इनका शुरुआत की थी, तब से ये दोनों थे। प्रताप सिंह के समय शिव कुमार और डालूराम दोनों प्रमुख चित्रकार थे जो कि जयपुर से अलवर में आए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं चालीस नंबर। चालीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, ये रहा आपका चालीस नंबर क्वेश्चन। जयपुर से पृथक होकर अलवर चित्रशैली का प्रारंभ किस शासक के समय हुआ था? तो ये वीर राजा प्रताप सिंह के समय में हुआ था। किस शासक का काल जयपुर शैली का स्वर्ण काल माना जाता है? तो ये है सवाई प्रताप सिंह। ये वही सवाई प्रताप सिंह जो ब्रजनिधि के नाम से कविताएं लिखते हैं, हवा महल का इन्होंने निर्माण करवाया था। शेखावटी में अच्छा ईश्वर सिंह का जो आदमकद का चित्र आपने देखा होगा, ईश्वर सिंह, इनका ईश्वर सिंह का जो आदमकद का जो चित्र है वो किसने बनाया, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। शेखावटी क्षेत्र में भवन निर्माण करने वाले शिल्पी जो कि भित्ति चित्रण का कार्य करते हैं किस नाम से जाने जाते हैं? तो वो चेजारा के नाम से जाने जाते हैं, चेजारा। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, राजस्थान के प्रसिद्ध चित्रकला विद्यालय महाराजा स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना अठारह सौ सत्तावन में कहाँ पर की गई थी? तो ये राम सिंह द्वितीय के द्वारा इनकी स्थापना की गई थी जयपुर में अठारह सौ सत्तावन में। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो जयपुर के शासक थे वो भी ये ही राम सिंह थे, तो आपको ये दोनों याद कर लेना। इसके अलावा बूंदी और कोटा के जो शासक थे वो भी राम सिंह थे। अगला क्वेश्चन है चवालीस नंबर, बूंदी चित्रकला शैली का सर्वाधिक विकास किस शासक के काल में हुआ था और उन्हीं के समय यहाँ पर सर्वाधिक चित्र बने थे? तो राव सुरजन सिंह के समय में ऐसा सबसे ज़्यादा चित्र बने थे बूंदी चित्रकला में। विभिन्न रियासतों के समय शासक और उनके साथ प्रसिद्ध चित्रकारों का असम्मिलित कौन सा है वो आपको बताना है।
तो देख लो इसमें महाराजा मानसिंह जोधपुर के थे ये, और अमरदास शंकरदास इनके चित्रकार थे। राय सिंह बीकानेर के अली राजा उस्ता और हामिद रुकनुद्दीन थे, और जगत सिंह प्रथम ये उदयपुर के, और इनके नसीरुद्दीन और साहिबदीन इनके चित्रकार थे। एक साहिब राम था, साहिब राम कहाँ का था ये आप कमेंट करना देखें। ये साहिबदीन तो मेवाड़ का था और साहिब राम कहाँ का था वो आप बताएंगे। ईश्वर सिंह जयपुर से, ये शिव कुमार और लालू राम यहाँ के नहीं थे। आ, ये जो शिव कुमार और डालू थे इनकी चर्चा मैं ऊपर की थी, वो वीर राजा प्रताप सिंह वाले अलवर से, जब जयपुर से अलवर अलग हुआ था तो ये दोनों चित्रकार वहाँ से प्रारंभ में जयपुर से अलवर आए थे। इसका आंसर जो चौथा हो जाएगा, ये जयपुर से संबंधित नहीं है। जयपुर शासक ईश्वर सिंह के समय प्रसिद्ध चित्रकार लालचंद और साहिब राम थे, और शिव कुमार और डालू राम ये जो चित्रकार है वो अलवर शैली के राव राजा प्रताप सिंह के चित्रकार थे। छियालीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान की चित्रकला शैली व प्रमुख वृक्ष का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी कि असुमेलित है वो बताना है। तो कोटा शैली और कोटा बूंदी की जो शैली उसमें खजूर वृक्ष की प्रधानता है, और जयपुर शैली में पीपल और वट के प्रधानता है। मेवाड़ में कदम के वृक्ष मिलते हैं, नाथद्वारा शैली में सबसे ज़्यादा मिलते हैं कदम के वृक्ष। इसके अलावा ये जो जोधपुर और बीकानेर शैली है वहाँ पर आपको केले के वृक्ष देखने को नहीं मिलेंगे। रेगिस्तान में केले के वृक्ष कहाँ से होंगे, इसमें तो ये इसकी परिस्थिति अनुकूल ही नहीं है। इसके कारण ये इसका आंसर हो जाएगा तीसरा ऑप्शन, ये केले का चित्रांकन जोधपुर और बीकानेर से संबंधित नहीं है। अच्छा, चित्रकार भी वही चीज़ बनाते थे जो उनके आसपास में चीज़ें दिखती थी। मान लो कोई समुद्र के आसपास में रहता है तो वो समुद्र जैसी चीज़ें बनाएगा, और कोई जो शहर में रहता है तो वो शहर वाली चीज़ें बनाएगा, चित्र बनाएगा, और कोई गांव में रहता है तो वो गांव की लोक संस्कृति से जुड़ी हुई चित्र बनाएगा। तो जो जहाँ पे रहता है उसके आसपास के वातावरण के अनुसार उनको देख कर ही वो चित्रकार उनकी जो मन की जो बातें होती है वो चित्र के रूप में उकार उकेरता है। अगला क्वेश्चन है, बनी ठनी का जो एक मौलिक प्रति है राजस्थान के किस संग्रहालय में प्रदर्शित है? तो बनी ठनी आपके किशनगढ़ संग्रहालय में रखी हुई है। बनी ठनी को जो भारत की मोनालिसा कहते हैं, एरिक डिक्सन, एरिक डिक्सन ने और फैयाज अली ने इसको प्रकाश में लाने का श्रेय जाता है। सैंतालीस क्वेश्चन हो चुके हैं, अड़तालीस क्वेश्चन, अड़तालीसवां क्वेश्चन, किस चित्रशैली में जो पशु पक्षियों की बहुलता है मिलती है? तो बूंदी शैली में आपको पशु पक्षियों का सबसे ज़्यादा है जो बहुलता मिलती है। इसके अलावा शिकार के दृश्य भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। उमेद सिंह को सुअर का शिकार करते हुए दर्शाया गया है। उनपचास नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान की कौन सी चित्र शैली चोर पंचाशिका शैली से मिलती जुलती है? तो चोर पंचाशिका जब भी नाम आए आपको मेवाड़ में चले आना है, इसका आंसर हो जाएगा मेवाड़। निम्न में से पहाड़ों के जादुई सम्मोहन का चित्र किसको कहा जाता है? तो बीसी नुई को जादुई सम्मोहन का चित्र कहा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बीसी नुई। और बीसी नुई का पूरा नाम भवानी चरण गुई था।
सो नोइनी गोई। इसका जन्म वाराणसी में हुआ था और कार्यक्षेत्र राजस्थान रहा है। तो ये राजस्थान जीके के, राजस्थान की चित्र शैलियों के पचास महत्वपूर्ण प्रश्न थे। एक प्रश्न आपको कमेंट करना है कि भीलों का चित्रा किसे कहा जाता है, भीलों का चित्रा किसे कहा जाता है, इसका उत्तर आप कमेंट करेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी प्रकार के वो महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।